हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है हमारे इस सीरीज़ के एक नए एपिसोड में जिसका नाम है फिक्स माय डिज़ाइन। अब जिन लोगों को नहीं पता, इस सीरीज़ में आप लोग मुझे डिज़ाइन सबमिट करते हो और मैं ट्राई करता हूँ उन डिज़ाइन को थोड़ा सा और बेटर बनाने की। तो आज का जो डिज़ाइन है वो सबमिट किया है रोहित ने। इन्होंने बनाया है ये smart watch social media post design. तो सबसे पहले तो हम इस डिज़ाइन को एनालाइज करेंगे, देखेंगे कि इसमें क्या-क्या गड़बड़ है और इसे कैसे फिक्स किया जा सकता है, एंड फिर हम इसे कम्प्लीटली रीडिज़ाइन भी करेंगे। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। एक बहुत ही कूल टेक्निक मैं आपके साथ आज शेयर करूँगा which can be super useful for this kind of product design. So इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बट शुरू करने से पहले मेक श्योर करें कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर आप जेन्युइनली मेरे वीडियोस को एंजॉय करते हैं तो कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताएं। एंड इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करो यार, जल्दी ही चार लाख फॉलोअर्स पहुंचने का हमारा टारगेट है, तो I hope कि हम लोग वो भी जल्दी अचीव कर लेंगे। तो चलिए अब आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो इससे पहले कि हम लोग डिज़ाइन को फिक्स करना शुरू करें, सबसे पहले तो इस डिज़ाइन को हम एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या गड़बड़ है। तो इस डिज़ाइन को देखते ही जो सबसे पहली चीज़ जो इसमें गड़बड़ है वो है कलर स्कीम की। तो कलर्स आपने जो लिए है बैकग्राउंड का और जो आपका मेन प्रोडक्ट का कलर है वो काफ़ी ज़्यादा सेम है। अगर आप चाहो तो सेम ले सकते हो, बट उसका एक लाइटर टोन लेना चाहिए। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और ये पिक विप करूँ यहाँ से, तो इसका मैं लाइटर टोन जो मेरा एलिमेंट है या मेरा प्रोडक्ट है उसका मैं स्ट्रेट अवे इस तरीके से लाइटर टोन ले सकता हूँ, जिससे बाकी सब जो चीज़ें हैं वो अच्छे से और हाईलाइट होगी। ठीक है, नंबर वन था कलर। दूसरी जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है यहाँ पर आपने जो इमेज यूज़ किया है, इमेज तो ठीक है चलो, बट आपने जिस वे में इस शेप्स को यूज़ करके इस इमेज को कटआउट किया है, ये जो डिज़ाइन स्टाइल है वो ठीक है, बट वो इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के साथ जा नहीं रही है। मतलब ये ठीक है आपने इस टाइप के डिज़ाइन स्टाइल को यूज़ किया, बट इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के लिए ये स्टाइल सही नहीं है। ऑल राइट, दूसरी नेक्स्ट चीज़ जो है वो है आपने फिफ्टी परसेंट ऑफ जिस वे में बताया है ये स्टार्स यूज़ करके, तो ये भी डिज़ाइन स्टाइल एक बैठ नहीं रही है पूरे डिज़ाइन के साथ। यहाँ पर मेन प्रॉब्लम क्या हुआ है कि आपने बहुत सारे अलग-अलग रैंडम डिज़ाइन स्टाइल फॉलो किए हैं, एक कोई थीम नहीं रखी है आपके डिज़ाइन की, which is why design जो है वो कंप्लीट नहीं लग रहा है और जो कॉम्पोजिशन है डिज़ाइन का वो बैलेंस नहीं लग रहा है। कभी भी आपका जो कॉम्पोजिशन होता है ना डिज़ाइन का वो बैलेंस लगना चाहिए हर वे से, बट यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बस ऐसा लग रहा है कि रैंडमली प्लेस की गई है, which is very bad, but we will fix it. I will show you a way to do that. आपने जो ये मुझे मुझे ये बहुत सही लगा कि आपने जिस वे में ये लिखा है a smart watch for a smart lifestyle, ये इस सर्कल करके लाइफस्टाइल पे फोकस करने के लिए, which is nice.
आपने यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स इस तरीके से ये ऐड किया हुआ है जिसकी अगेंस्ट कोई सेंस नहीं बनती। अगर वो एलिमेंट तभी आप ऐसे एलिमेंट्स तभी यूज़ करो जब वो कोई सेंस बनाते हो या आपके डिज़ाइन को बैलेंस करते हो, आपके कॉम्पोजिशन को कंप्लीट करते हो। ऐसे सब केसेस में आपको एलिमेंट्स यूज़ करने चाहिए, वरना वो कोई सेंस नहीं बन रहा है इसका यहाँ पर रखने का। फिर आपने जो ये लोगो रखा है वो बहुत रैंडम लग रहा है, मतलब वो कोई अलाइनमेंट में नहीं है, या तो सेंटर में रखो या तो आप इस एलिमेंट के जगह पे इस लोगो को रख सकते हो। तो इसको अगर मैं डिलीट कर दूँ और लोगो को मैं चाहूँ तो यहाँ पर प्लेस कर दूँ तो इस तरीके से सही रहेगा। फिर यहाँ पर आपने कुछ एक एलिमेंट यूज़ किया है जिस विच इज़ अननेसेसरी. फिर आपने ये जो चीज़ यहाँ पर बताई है, जो फीचर्स है आपके वॉच के, वो थोड़े और अलाइनमेंट में प्रॉपर हो सकते थे। जैसे कि अगर मैं सब कुछ सिलेक्ट कर पाऊँ तो प्रॉपरली अलाइन नहीं है, तो वो अलाइन होने चाहिए थे। फिर विज़िट, ये मुझे समझा नहीं, विज़िट और इस तरीके से लिख के यहाँ पर आपने जो वेबसाइट का नाम लिखा है वो बहुत ही अजीब लग रहा है। तो विज़िट की ज़रूरत नहीं, लोगों को पता है अगर वेबसाइट है तो वो विज़िट <laughs> करनी ही होती है। और यहाँ पर इतनी ज़्यादा स्पेसिंग की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो छोटी छोटी चीज़ें हैं, but yeah we are going to completely reframe this design. All right, तो यहाँ पर मैंने एक नया डॉक्यूमेंट बनाया है जिसका साइज़ है 1500 बाय 1500 और मैंने वही इमेज ली है वॉच की जो आपने यूज़ की थी। यहाँ पर आपने जो यूज़ किया था जो शेडो के साथ आता है, तो मैंने यहाँ पर वही इमेज ली है। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे एक बैकग्राउंड ऐड करके। अब यहाँ पर भी मैंने जो आपका वॉच का कलर था उसका ही लाइटर टोन लिया है बैकग्राउंड में, बट इसे हम बाद में जाके और एनहांस करेंगे। तो सबसे पहले क्रिएट करेंगे हम लोग ये जो शेप है इस तरीके का, जो दिखने में बहुत कूल लगता है और काफ़ी अच्छी एक डेप्थ क्रिएट करता है। इसे बनाना बहुत ज़्यादा इजी है, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जा सकता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जाऊँगा और एलिप्स टूल सिलेक्ट करूँगा। एक सर्कल हम लोग बना बना देंगे बड़ा सा कुछ ऐसे, एंड इसे मैं प्लेस कर दूँगा यहाँ पर। मुझे फिल नहीं चाहिए तो मैं फिल को हम सेट कर दूंगा नन पे। स्ट्रोक मुझे चाहिए तो स्ट्रोक हम लोग काफ़ी बढ़ा देंगे कुछ ऐसे। ऑल राइट, एंड फिर मैं इसे यहाँ पर इस तरीके से प्लेस कर दूंगा कुछ इस तरीके से। कलर मैं बाद में भी चेंज कर सकता हूँ, अभी के लिए मैं जैसा है वैसे ही रख रहा हूँ। और फिर मैं क्या करूँगा, एक्चुअली मैं इसे नीचे लेके जाता हूँ वॉच के लेयर के पास, तो थोड़ा इजी रहेगा समझने में। फिर हम क्या करेंगे, इस एक्लिप्स इस शेप को सिलेक्ट करेंगे और इस पर एक लेयर मास्क ऐड कर देंगे। फिर कंट्रोल होल्ड करके हमें हमारे वॉच को सिलेक्ट करना है, जिससे एक सिलेक्शन हमें मिल जाएगा। और फिर इस लेयर मास्क को सेलेक्ट करेंगे जो हमने शेप पे बनाया था। बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल के लिए और मेक श्योर करना है कि हमारा जो फोरग्राउंड कलर है वो ब्लैक हो। एंड फिर सिंपली मैं हार्डनेस बढ़ा दूंगा ब्रश की हंड्रेड परसेंट पर। एंड फिर यहाँ से इसे इस तरीके से इरेज कर दूंगा और यहाँ पर भी मैं कॉर्नर्स पे मुझे थोड़ा सा ध्यान रहना देना पड़ेगा कुछ ऐसे।
यहाँ पर हम थोड़ा सा जूम करेंगे और इस तरीके से इरेज कर देंगे। Okay, all right, control D, D select करने के लिए। फिर मैं चाहूँ तो इसका जो कलर है वो हम लोग चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर जाकर मैं ऐड कर दूँगा, I think it was this colour. और फिर मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर हम लोग एक नया लेयर क्रिएट करेंगे, राइट क्लिक करके क्लिप मास्क कर देंगे ताकि वो सिर्फ और सिर्फ इस शेप को अफेक्ट करे। बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल के लिए, इसे सिलेक्ट करेंगे इस कलर को और फिर यहाँ पर जाकर इसका एक डार्कर टोन ले लेंगे कुछ ऐसे। फिर ब्रश को बड़ा करेंगे, सॉफ्टनेस पूरा हंड्रेड परसेंट कर देंगे, मतलब हार्डनेस को ज़ीरो कर देंगे। और फिर मैं यहाँ पर जाकर कुछ इस तरीके से हल्के टैप्स करूँगा जिससे एक शेडो क्रिएट हो जाएगी यहाँ पर कुछ ऐसे। एंड फिर थोड़ा सा और डार्क कर लेंगे इसको एंड यहाँ पर ऐसे ऐड कर दूँगा। तो जैसा कि आप देख रहे हो काफ़ी अच्छी एक डेप्थ ओवरऑल हमें मिल जाती है और ऐसा लग रहा है कि ये जो सर्कल है वो इस वॉच के बीच में से जा रहा है, which is the exact manipulation और the look that I want. तो काफ़ी सही लग रहा है मुझे। एंड इसी वे में मैंने ऐड किया था ये शेप। अब मैं चाहूँ तो इस शेप का डुप्लीकेट भी ले सकता हूँ, तो मैं सिलेक्ट करूँगा इससे एक डुप्लीकेट यहाँ पर मूव कर लूँगा और इस जो लेयर मास्क था उससे मैं डिलीट कर दूँगा। ठीक है, इसे चाहूँ तो मैं छोटा बड़ा जैसे भी चाहूँ प्लेस कर सकता हूँ। और फिर अगेन थोड़ी सी डेप्थ ऐड करने के लिए मैं इस लेयर को सिलेक्ट करूँगा और मेक श्योर करना है कि ये लेयर ऊपर रहे, नहीं तो ये क्लिप मास्क जो है वो निकल जाएगा। इसे फिर से क्लिप मास्क कर देते हैं। इसे सिलेक्ट करेंगे, एक नया लेयर क्रिएट करेंगे, इसे मैं नीचे प्लेस कर दूंगा इसके और फिर से इसे भी मैं क्लिप मास्क कर दूंगा इस पर्टिकुलर लेयर पे। फिर इस इसे सिलेक्ट करेंगे, बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल के लिए और यहाँ पर भी मैं इस तरीके से जो है वो शेडोज़ ऐड कर दूंगा। थोड़ी सी इंटेंसिटी मुझे ज़्यादा लग रही है तो मैं यहाँ पर जाकर फिल में इसे कम ज़्यादा कर सकता हूँ। तो एक काफ़ी अच्छी डेप्थ हमें मिल जाती है और इस टेक्निक को यूज़ करके आप जैसे चाहे जितने चाहे वो शेप्स जो है वो ऐड कर सकते हो। मैं चाहूँ तो एक यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ ताकि कॉम्पोजिशन जो है वो सही से बैलेंस रहे। तो अभी मैंने नोटिस किया कि जो मैंने पहले डिज़ाइन बनाया था उसमें मैंने यही शेप जो है वो पीछे रखा है इस पर्टिकुलर शेप के। तो आप पीछे रखना चाहो तो रख सकते हो, सेम एग्जैक्ट प्रोसेस आपको करना है, बस क्लिप मास्क का फ़र्क है और आपको क्लिप, क्लिप मास्क जो है वो इस पर्टिकुलर शेप पे करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये करने के बाद आगे का जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। अब ये जो शेप है वो अभी काफ़ी ज़्यादा फ्लैट लग रहा है, तो इसे एनहांस करने के लिए मैंने क्या किया था, बेसिकली एक नया लेयर क्रिएट किया, इसे भी क्लिप मास्क कर दूंगा इस पर्टिकुलर शेप पे, बी प्रेस करूंगा ब्रश टूल सेलेक्ट करने के लिए और ऑल्ट होल्ड करके मैं यहाँ से कलर पिक विप कर लूँगा। फिर इसका जो लाइटर टोन है हम वो लेंगे एंड इसे बड़ा कर लेंगे और इस तरीके से एजेस पे जो है वो हल्की सी लाइट ऐड कर दूंगा, जिससे एक अच्छा ऐसा लग रहा है कि यहाँ इस एरिया में जो है वो लाइट आ रही है और फिर यहाँ पर जाकर वो डार्क हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर शेडोज़ क्रिएट हो रही है। फिर मैंने टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करके सिंपली यहाँ पर जो आपका टेक्स्ट था, जो मेन टेक्स्ट है a smart watch for a smart life, यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है।
और जो फॉन्ट है वो मैंने काफ़ी एक इंटरेस्टिंग फॉन्ट लिया है जो दिखने में थोड़ा सा मॉडर्न भी लगे but at the same time वो टेक को भी रिजेंबल करे। तो ये जो फॉन्ट था ये आई थिंक इट्स या न्यू मशीना, जो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फॉन्ट है, अगर आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। तो ये फॉन्ट मैंने इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के लिए सिलेक्ट किया था क्योंकि at the same time it's elegant with some modern textile textile text tech feel to it. All right, फिर यहाँ पर मैंने जो आपका वेबसाइट था वो मैंने ऐड कर दिया है। और, और एक चीज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में जो आपने यहाँ पर चीज़ें हाईलाइट की थी ना, ये जो 12 आवर्स बैटरी रनिंग मोड और साइकिलिंग मोड, इसे मैंने इस वे में बताया है। बस टेक्स्ट को इस तरीके से प्लेस कर दिया है आसपास और फिर उस पर थोड़ा सा फोकस लाने के लिए मैंने ऐड कर दिया है कुछ डॉट्स, जिससे रिजेंबल होता है कि ये जो मोड्स है वो इस पर्टिकुलर वॉच के है। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था स्टार्टिंग में कि आप जो भी एलिमेंट्स ऐड करो, जैसे मैंने यहाँ पर सर्कल ऐड किया है, तो उसका कोई मीनिंग होना चाहिए, उससे वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेगा आपके डिज़ाइन को। एंड फिर फाइनली मैंने ऐड किया 50% ऑफ जो आपका टेक्स्ट था, बट ये थोड़ा सा मुझे ऑफ लग रहा था, तो इससे थोड़ा सा ब्लेंड इन करने के लिए, पूरे डिज़ाइन कॉम्पोजिशन को बैलेंस करने के लिए मैंने इसका एक डुप्लीकेट ऐड किया है। यहाँ पर कहाँ गया वो, इस तरीके से यहाँ पर इसे ऐड कर दिया और ओपेसिटी काफ़ी कम रखी, अराउंड 15% मैंने फिल रखा है। एंड फिर हम क्या करेंगे, इस पर एक लेयर मास्क क्रिएट करेंगे, बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल सिलेक्ट करने के लिए और फोरग्राउंड कलर ब्लैक रखेंगे इस तरीके से ब्रश, और फिर मैं इस तरीके से हल्का सा इसे इरेज कर दूंगा तो एक फेडेड लुक आ जाएगा, तो वो इतना भी आंखों में खटकेगा नहीं और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हो पूरा कॉम्पोजिशन जो है वो अच्छे से बैलेंस लग रहा है। और फाइनली हम लोग ऐड करेंगे जो तुम्हारा लोगो था वो हमने ऐड कर दिया है और एक हल्का फुल्का सा जो है वो मैंने कर्व्स एडजस्टमेंट यहाँ पर डाला हुआ है। अब जो बैकग्राउंड है ना वो मुझे थोड़ा फ्लैट लग रहा है, तो उसे थोड़ा हम लोग इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। कैसे, और यहाँ पर जाएंगे और ऐड करेंगे एक ग्रेडियंट, ठीक है। ग्रेडियंट में आपको जाना है और यहाँ से मैंने सेम जो बैकग्राउंड का कलर था उसका थोड़ा सा डार्कर टोन यहाँ पर सिलेक्ट किया है। एंड यहाँ पर भी मैंने वही कलर रखा है, बट इसका जो ओपेसिटी है वो मैंने ज़ीरो पे रखी है। तो इस तरीके से ग्रेडियंट आपको मिल जाता है। जो स्टाइल है उसे हम चेंज करके रेडियल कर देंगे और इसे रिवर्स कर लेंगे। एंड फिर जो स्केल है उसे मैं धीरे धीरे बढ़ाऊंगा, देखूंगा कहाँ पे जाके थोड़ा सही लग रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सही लग रहा है और मैं चाहता हूँ कि ये जो कलर है ना ये थोड़ा सा और डार्क हो। एंड बूम, एंड फाइनली मैं इसे एकदम नीचे सेट कर दूंगा जो मेन सॉलिड लेयर है उसके ऊपर। बहुत ही हल्का सा चेंज है बट बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करता है हमारे कंप्लीट डिज़ाइन को। अगर मैं चाहूँ तो इसमें जाके थोड़े से चेंजेस करना चाहूँगा, जो इसकी स्केल है उसे मैं हल्का सा बढ़ा दूंगा कुछ ऐसे। And boom, here we have our design. So that is a wrap guys. I hope आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और या दैट्स ऑल. अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो डोप डॉट मोशंस और nikhil pawar पे। मैंने सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और जिन लोगों को नहीं पता, मेरा सबसे पहला After Effects course is online which you can enroll now. First link in the description below. तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative. Peace out.